कई सारे Brokerage Reports भी हैं जो कि आपके लिए जानना ज़रूरी है। और देखिए, सिर्फ स्टॉक स्पेसिफिक नहीं, सेक्टर स्पेसिफिक Brokerage Reports भी हैं। और साल की शुरुआत में ब्रोकरेजेस का नज़रिया कौन से सेक्टर्स पे है, कौन से स्टॉक्स पर वो बुलिश हैं, कौन से स्टॉक्स पर बेरिश आउटलुक है, ये जानना काफ़ी ज़रूरी है। आइए वामाक्षी से जुड़ते हैं, उनसे समझते हैं आज के लिए Brokerage Reports कौन सी हैं। वामाक्षी, बताइए Brokerage Houses की नज़र कहाँ पर है?
जी बिल्कुल, शुरुआत करते हैं हम कुछ IT stocks के साथ। हम देख रहे हैं कि जेफरीज की तरफ से एक प्रीव्यू आ रहा है। इनका मानना है कि आय में शार्प मॉडरेशन की आशंका की जा रही है, मगर मार्जिन्स 50 बेसिस पॉइंट से तिमाही दर तिमाही आधार पर बढ़ सकते हैं। HCL Tech और LTI Mindtree growth को लीड कर सकते हैं और Coforge और HCL Tech में हाईएस्ट मार्जिन एक्सपेंशन की उम्मीद की जा रही है। ओवरऑल अगर हम देखें, जेफरीज काफ़ी कॉशियस नजर आ रहे हैं IT sector को लेकर और इन्फोसिस इनकी टॉप पिक है। इंडस टावर्स भी फोकस में रहेगा। कोटक की तरफ से रिपोर्ट आ रही है। इनका मानना है कि इंडस के रिसीवेबल्स आगे चलते हुए बढ़ सकते हैं और इसी के चलते उनको प्रोविजनिंग करनी पड़ेगी ये रिसीवेबल्स के लिए। वोडाफोन पीएलसी का लार्ज स्टेक सेल ये एक एडेड ओवरहैंग है इंडस टावर्स के लिए, जिसके चलते उन्होंने अपनी राय को डाउनग्रेड किया है। एड की राय से रिड्यूस की राय दी है, लक्ष्य दिया है 195 प्रति शेयर का। भारती एयरटेल भी हमारे रेडार पर है। कोटक की तरफ से रिपोर्ट आ रही है और इनका मानना है कि फ्रीक्वेंट टैरिफ हाइक्स कर सकती है company. Market share gains company के लिए जारी रहेंगे इंडियन वायरलेस सेगमेंट में और उनका जो कंसोलिडेटेड ईबिटा है वहाँ पर वो करीब 20% का कैगर रिकॉर्ड कर सकते हैं अगले तीन साल में। मगर इन सब के बावजूद उन्होंने अपनी रेटिंग को एक नॉच से डाउनग्रेड किया है। खरीदारी की राय से ऐड की राय दी है, लक्ष्य दिया है 900 प्रति शेयर का। Indusind Bank पर अब हम फोकस करेंगे। Macquarie का मानना है कि फॉलिंग क्रेडिट कॉस्ट के चलते आरओए 1.8% पर आ सकता है। एमएफआई और सीवी बुक्स के फास्टर ग्रोथ के चलते हायर फंडिंग कॉस्ट थोड़े ऑफसेट होते हुए नजर आ सकते हैं, मगर स्ट्रीट थोड़ी कंसर्न नजर आ रही है उनकी एनआईएम मार्जिन्स की सस्टेन करने की एबिलिटी पर। तो ओवरऑल Macquarie काफ़ी पॉजिटिव नजर आ रहे हैं Indusind Bank पर। आउट परफॉर्म की राय उन्होंने बरकरार रखी, लक्ष्य दिया 1400 प्रति शेयर का। सन फार्मा अगला स्टॉक है जो हमारे रेडार पर है। Macquarie का मानना है कि स्पेशलिटी रैंप अप के चलते मार्जिन एक्सपैंड हो सकती है। इलुमिया, सिकुआ और विनलेवी की सेल्स ग्रोथ भी डबल डिजिट्स पर आ सकती है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, जिसके चलते Macquarie ने सन फार्मा पर अपनी आउट परफॉर्म की राय को बरकरार रखा है, लक्ष्य दिया है 1275 प्रति शेयर का। और आखिर में हम फोकस करेंगे जुबिलेंट फूड पर। Macquarie का मानना है कि सेल्स पर स्टोर प्रेशर के अंदर रह सकते हैं। आरएम इन्फ्लेशन रिलेटेड हेडविंड्स नजर आ रहे हैं और एलिवेटेड केपेक्स प्लान एक की कंसर्न है। वैल्यूएशंस औसत के मुकाबले भी काफ़ी एक्सपेंसिव है, जिसके चलते Macquarie ने अपनी अंडर परफॉर्म की राय बरकरार रखी, लक्ष्य रखा 445 प्रति शेयर का।
एब्सोल्युटली वामाक्षी, आपका शुक्रिया ये सारी की सारी Brokerage Reports हमारे साथ शेयर करने के लिए। तो clearly quick service restaurant plays तो है ही जो कि इस वक्त ब्रोकरेजेस के पॉजिटिव रेडार पर हैं। जुबिलेंट फूड पर Macquarie की पॉजिटिव रिपोर्ट आप देख रहे हैं। इसके अलावा IT pack पर भी एक रिपोर्ट पॉजिटिव आती हुई, IT sector पर इनफैक्ट जेफरीज का नजरिया आउटलुक हमने देखा। इंडस टावर और इसके अलावा टेलीकॉम प्लेस में भारती एयरटेल के स्टॉक पर भी ये सारे के सारे स्टॉक्स और बैंकिंग प्लेस पर जो Macquarie की पॉजिटिव रिपोर्ट्स आती हुई दिख रही हैं, इस पर और ज़्यादा विस्तार से चर्चा आज ही के दिन ड्यूरिंग ओपनिंग मार्केट्स भी हम करेंगे। लेकिन।